नमस्कार दोस्तों, आज हम सीखेंगे PowerPoint प्रेजेंटेशन के insert tab को।
इस टैब के द्वारा आप अपनी स्लाइड के ऊपर tables, picture, image file, shape, chart, smart art, hyperlink, text box, header footer, word arts, symbols and video और ऑडियो फाइल भी इंपोर्ट कर सकते हैं। मतलब आप अपनी स्लाइड के ऊपर यह सभी कंटेंट इंसर्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का वीडियो।
नमस्कार दोस्तों, मैं गजेंद्र यादव स्वागत करता हूं आपको हमारे YouTube channel Meditech I T solution में। दोस्तों, हमने PowerPoint प्रेजेंटेशन ओपन कर लिया है और ओपन करने के बाद हम जाते हैं सीधे इंसर्ट वाले टैब पर। न्यू स्लाइड के द्वारा आप न्यू स्लाइड इंसर्ट कर सकते हैं एंड उसके पास में जो सेकंड ऑप्शन हमको दिखाई दे रहा है वो है टेबल्स। टेबल वाले ऑप्शन के द्वारा आप अपनी स्लाइड पर एक टेबल इंसर्ट कर सकते हैं। यहाँ पर आप जितने भी रो एंड कॉलम को सिलेक्ट करते हैं उतने ही रो एंड कॉलम की टेबल आपकी स्लाइड के ऊपर इंसर्ट हो जाती है। सेकंड ऑप्शन होता है टेबल वाले बटन पर नीचे की तरफ आपको इंसर्ट टेबल का बटन दिखाई दे रहा है। इस बटन के द्वारा जो भी आप वैल्यू इंटर करते हैं रो एंड कॉलम की, उतने ही रो एंड कॉलम की टेबल आपकी स्लाइड के ऊपर इंसर्ट हो जाती है। टेबल की किसी भी सेल को सिलेक्ट करके आप उसके अंदर कंटेंट टाइप कर सकते हैं एंड इस टेबल में कंटेंट टाइप करके हम इस टेबल को एक अट्रैक्टिव टेबल बनाते हैं। शेप कलर का यूज़ करके यहाँ पर हम टेबल की टॉप वाली रो को ब्लू कर देते हैं एंड बाकी सभी रो को हम ऑरेंज कर देते हैं। Then design में बॉर्डर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके हम टेबल के जितने भी बॉर्डर्स हैं उनको हम ब्लैक कर देते हैं, जिससे कि हमारी टेबल के जो रोज एंड कॉलम्स हैं वो प्रॉपर हमको दिखाई दे। एंड टेबल के ये जो पॉइंट्स हैं इनको माउस से सिलेक्ट करके आप टेबल को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। टेबल पर राइट क्लिक करके आपको कुछ ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है insert and delete. Insert वाला ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। अगर आपको टेबल के किसी भी कॉलम को इंसर्ट करना हो, किसी भी रोज को इंसर्ट करना हो तो आप इस ऑप्शन के द्वारा यहाँ पे कर सकते हैं। एंड किसी भी कॉलम को या किसी भी रो को डिलीट करना है तो डिलीट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके आप यहाँ से किसी भी कॉलम या रो को डिलीट कर सकते हैं। टेबल में पूरे कंटेंट टाइप करने के बाद आप फॉन्ट्स के कलर, फॉन्ट्स के बैकग्राउंड कलर, लाइंस, फॉन्ट की स्टाइल एंड फॉन्ट के अलाइनमेंट और टेबल के अलाइनमेंट को सेटिंग करके आप इस टेबल को बहुत ही अट्रैक्टिव टेबल बना सकते हैं, एक इम्प्रेसिव टेबल बना सकते हैं। जैसा कि अभी हम यहाँ प्रैक्टिकली कर रहे हैं, आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट बात करते हैं पिक्चर बटन की। पिक्चर बटन के द्वारा आप अपने कंप्यूटर से कोई भी image file, photo, J P G image या किसी भी प्रकार की इमेज को अपनी पीपीटी स्लाइड पर इंसर्ट कर सकते हैं। ये देखिए, यहाँ पर हमने एक एक करके तीन इमेज फाइल हमारी पीपीटी स्लाइड पर इंसर्ट की है।
इन इमेज को हम हमारी पीपीटी स्लाइड पर हमारी नीड के अनुसार सेट कर लेते हैं। एंड एक बैकग्राउंड में एक अच्छी सी इमेज हमको चाहिए, इसके लिए हमने एक ब्लू कलर की, जो आपको दिखाई दे रहा है लुक में बहुत ही प्यारी सी स्क्रीन है, ब्लू कलर की इमेज को इंपोर्ट कर लिया है। एंड इस ब्लू कलर की इमेज के ऊपर हम जो इमेज हमने इंसर्ट की है हमारे कंप्यूटर के द्वारा हमारी स्लाइड पर एक एक करके उन तीनों इमेज को हम यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं। हम हमारी इमेज को सिलेक्ट करके जो पॉइंट्स हैं माउस के द्वारा उस इमेज को छोटा या बड़ा कर सकते हैं। एंड क्रॉप वाले बटन का यूज़ करके हम हमारी इमेज को क्रॉप भी कर सकते हैं, जैसे कि अभी हमने ये जो ड्राइंग्स है इसकी इमेज को क्रॉप कर लिया है। ये देखिए यहाँ पर जो ब्लू कलर की इमेज है उसके ऊपर हमने एक एक करके तीन इमेज सेट की है और यह प्रॉपर तरीके से सेट हो गई है। अब हमको ये स्लाइड बहुत ही अट्रैक्टिव लग रही है। आप भी अपने अनुसार आपकी स्लाइड पे इमेज इंसर्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन हमको दिखाई दे रहा है ऑनलाइन पिक्चर का। ऑनलाइन पिक्चर के द्वारा आप जैसे ही इस बटन को क्लिक करते हैं एक नई विंडो ओपन होती है। उस विंडो के द्वारा आप डायरेक्टली ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से सर्चिंग करके आप अपने मनपसंद की किसी भी इमेज को अपलोड कर सकते हैं। Then बात आती है फोटो एल्बम की। फोटो एल्बम के द्वारा आप एक फोटो एल्बम बना सकते हैं। नंबर ऑफ फोटो आप इस पर अपलोड कर सकते हैं। अपलोड करके एक प्रॉपर एल्बम यहाँ पर बन जाती है। Then इसके बाद हम बात करते हैं शेप्स वाले एरिया की। शेप्स वाले एरिया के द्वारा हम हमारी स्लाइड के ऊपर जितने भी शेप हमको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं किसी भी प्रकार के शेप को हमारी स्लाइड के ऊपर इंसर्ट कर सकते हैं। हमने एक स्क्वायर, एक एरो एंड एक स्टार इंसर्ट कर लिया है। अब हम राइट क्लिक करके फॉर्मेट शेप वाले ऑप्शन को ओपन करते हैं और जो एरो है, एरो की जितनी भी हाइट, विड्थ और कलर का सेटिंग होती है वो सब लाइन वाले ऑप्शंस के अंदर होती है। यहाँ से हम इसकी विड्थ को फाइव पी टी कर देते हैं, जिससे कि हमको यह एरो प्रॉपर एंड बड़े साइज में दिखाई दे। एंड इसके कलर को हमने ऑलरेडी रेड कर दिया है। Then इसके नीचे आपको बहुत सारी सेटिंग्स दिखाई देंगी। उन सेटिंग्स के द्वारा आप एरो के डिज़ाइन को थोड़ा और अच्छा कर सकते हैं। एरो को मूव करने के लिए आप माउस से इसके पॉइंट को पकड़ के किसी भी डायरेक्शन में घुमा सकते हैं। एंड इसी प्रकार से किसी भी शेप को छोटा बड़ा करना हो तो माउस के द्वारा होल्ड करके आप उसको इंक्रीज या डिक्रीज उसके साइज को कर सकते हैं। एंड माउस से होल्ड करके आप उसको किसी भी एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट कर सकते हैं। अब देखिए सभी एरो को एंड सभी शेप को हमने एक तरफ शिफ्ट कर दिया है। अब हम एक नया शेप इंसर्ट करते हैं। शेप को इंसर्ट करने के बाद सबसे पहले हमने देखा है solid fill option. Solid fill option के द्वारा आप अपने शेप के अंदर कोई भी कलर इंसर्ट कर सकते हैं। एंड सेकंड ऑप्शन है ग्रेडियंट। इसके द्वारा जो नंबर ऑफ सेट आपको यहाँ पे दिए हुए हैं कलर के, आप उसके द्वारा भी अपने शेप को अट्रैक्टिव कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट ऑप्शन हमको दिखता है पिक्चर का। पिक्चर के द्वारा इस शेप के अंदर आप कोई सी भी पिक्चर अपने सिस्टम, कंप्यूटर, लैपटॉप से इंपोर्ट कर सकते हैं और वो उसी पर्टिकुलर शेप के अंदर दिखाई देगी। तो ये सब फीचर्स आपको यहाँ दिखाई दे रहे हैं जो अभी हमने आपको यहाँ प्रैक्टिकल समझाया है। इन सबको यूज़ करके आप किसी भी शेप को एक नया और एक अट्रैक्टिव लुक दे सकते हैं। अब सेकंड ऑप्शन है हमारा लाइन वाला। शेप को सिलेक्ट किया, शेप को सिलेक्ट करके जैसे हम लाइन के कलर को रेड कर देते हैं यहाँ रेड हो जाता है। एंड इसकी विड्थ को हम जैसे ही बढ़ा देते हैं, जैसे सिक्स पी टी कर दिया तो आपको दिखाई दे रहा है कि शेप का जो रेड कलर का बॉर्डर है वो प्रॉपर आपको यहाँ से दिखाई दे रहा है। Then next option आता है शेडो का। हम हमारी शेप के शेडो को यहाँ पर बहुत सारे number of shadow pre define दिए हुए हैं, इनका यूज़ करके देखिए, जैसे कि हमने क्लिक किया ये शेडो यहाँ पे चेंज होते जा रहे हैं। इनका यूज़ करके आप अपने जो शेप है, इसका जो डिज़ाइन है, इसको बहुत ही अट्रैक्टिव कर सकते हैं। एंड इसके बाद शेडो के बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन दिख रहा है वो है रिफ्लेक्शन का। रिफ्लेक्शन के द्वारा आपका जो शेप है आप उसका एक रिफ्लेक्शन दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे स्क्रीन पे देखिए हमने कुछ रिफ्लेक्शन दिए हैं और इससे यह एक नॉर्मल शेप बहुत ही अच्छे लुक में कन्वर्ट हो चुका है। ये देखिए फोटो फोटो के ऊपर बॉर्डर, बॉर्डर के बाद फिर रिफ्लेक्शन हमने दिया है। तो ये सब सेटिंग्स है, इसमें नंबर ऑफ सेटिंग्स और दी हुई है। नेक्स्ट हम बात करते हैं स्मार्ट आर्ट की। स्मार्ट आर्ट को क्लिक करने पे एक नया पॉपअप ओपन होता है। यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि नंबर ऑफ आर्ट्स फील्ड के अनुसार दिए हैं। जैसे कि ऑल की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे सभी आर्ट दिए हुए हैं। लिस्ट की बात कर रहा हूँ तो लिस्ट से रिलेटेड कुछ स्पेसिफिक आर्ट यहाँ पर है। Then list, process, cycle, hierarchy, relationship, मतलब बहुत सारे पिरामिड, पिक्चर, बहुत सारे आर्ट्स प्री डिफाइन दिए हुए हैं। यहाँ पे इस एक आर्ट को यहाँ पे सिलेक्ट किया है और सिलेक्ट करके जो टेक्स्ट वाला एरिया हम उसमें हमारे कंटेंट टाइप कर देते हैं और टाइप करके एक एक करके शेप फिल वाले एरिया से हम इन सभी कलर को अलग अलग कलर कॉम्बिनेशन में सेट कर देते हैं। इनके ऊपर आप एनिमेशन भी रन कर सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपनी पीपीटी स्लाइड के ऊपर एनिमेशन कैसे इंसर्ट कर सकते हैं। स्मार्ट आर्ट के बाद बात करते हैं हम चार्ट की। यहाँ पर नंबर ऑफ चार्ट्स आपको दिए हुए हैं। जैसे ही आप क्लिक करते हैं किसी कॉलम को तो ऊपर की तरफ एक एक्सेल शीट ओपन हो जाती है जिसके पूरे डाटे के अकॉर्डिंग पूरा चार्ट जनरेट होता है। तो आपकी जो भी डाटा फील्ड है वो इस एक्सेल शीट के अंदर रीनेम करके सभी को एंटर कर दीजिए। तो आप देख रहे हैं कि जिस वैल्यू को मैं एंटर करते जा रहा हूँ वह कॉलम उसी परसेंटेज के हिसाब से सेट हो जाता है। Then next बात करते हैं हाइपरलिंक की। हाइपरलिंक वाले ऑप्शन को यूज करने के लिए आप सबसे पहले टेक्स्ट बॉक्स को टाइप कर लीजिए। वहां पर हमने टाइप किया स्टार्ट वीडियो। जैसे ही हम स्टार्ट वीडियो को सिलेक्ट करके हाइपरलिंक वाले बटन को क्लिक करते हैं तो यह हमसे पूछता है कि आपको किसकी हाइपरलिंक बनानी है। तो दोस्तों यहाँ हम जो भी फाइल हमको इस हाइपरलिंक के द्वारा ओपन करानी है हम उसकी हाइपरलिंक यहाँ पे दे देते हैं। जैसे कि हमने हमारे सिस्टम में से सिलेक्ट किया है एक वीडियो फाइल को और सिलेक्ट करके हमने ओके कर दिया है। अब जैसे ही हम पीपीटी रन करते हैं, रन करके जब हम इस टेक्स्ट वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं उसी समय जो हमने हाइपरलिंक बनाई थी वह हाइपरलिंक के द्वारा हमारा वीडियो ओपन हो जाता है। ये देखिए हमने पीपीटी स्लाइड रन की और रन करके हम देख रहे हैं कि हमारे हाइपरलिंक के द्वारा वीडियो ऑन हो चुका है। कमेंट्स वाले ऑप्शन के द्वारा आप कमेंट टाइप कर सकते हैं। इसके बाद जो हमको दिखाई दे रहा है वो है टेक्स्ट बॉक्स। टेक्स्ट बॉक्स के द्वारा आप स्लाइड पे टेक्स्ट बॉक्स इंसर्ट कर सकते हैं जिस जिसके अंदर आप कोई भी कंटेंट टाइप करते हैं। तो this is a text box. Header footer option की बात करते हैं। हेडर फोडर ऑप्शन के द्वारा आप अपनी स्लाइड के ऊपर Header and footer insert कर सकते हैं। आप चाहते हैं स्लाइड के नीचे डेट आए, आप चाहते हैं स्लाइड के नीचे पीपीटी स्लाइड का नंबर आए, तो वह सब आप हेडर एंड फुटर के द्वारा कर सकते हैं। जैसे आप इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे चेक बॉक्स दिए हुए हैं। जैसे जैसे आप चेक बॉक्स को टिक कर देते हैं, टिक करते से ही वह वैल्यू आपको यहाँ पर दिखाई दे जाती है। ये आप देख रहे हैं स्क्रीन पे हमने जो पॉइंट टिक किए हैं वही सब वैल्यू हमको रन टाइम पे दिखाई दे रही है। नेक्स्ट बात करते हैं वर्ड आर्ट की। वर्ड आर्ट के द्वारा हम हमारे जो टेक्स्ट हम यहाँ पे टाइप करते हैं उस टेक्स्ट को बहुत ही सुंदर और अट्रैक्टिव बना सकते हैं। यहाँ पर कुछ प्री डिफाइंड वर्ड आर्ट दिए होते हैं, उनको सिलेक्ट करके हम हमारे फॉन्ट स्टाइल को जो ऑलरेडी इसमें दी हुई है बट उससे ज़्यादा बेटर ये जो वर्ड आर्ट है ये कुछ डिज़ाइनेबल फॉन्ट्स हैं, इसको द्वारा हम हमारे फॉन्ट की स्टाइल को बहुत ही अच्छा कर सकते हैं। हम जो भी कलर कॉम्बिनेशन यहाँ चेंज करते हैं उस फॉन्ट्स दिखाई देता है। हम बात करते हैं सिंबल्स की। हमारे कीबोर्ड के अंदर कुछ फिक्स वर्ड्स होते हैं, कुछ फिक्स लेटर्स होते हैं, न्यूमेरिकल, अल्फाबेटिकली एंड कुछ स्पेशल कीवर्ड। बट इसके बाद भी हमको कुछ सिंबल इंसर्ट करने पड़ते हैं हमारी पीपीटी पर। साइंस के फॉर्मूले में यूज़ करना होता है, कई बार मैथमेटिक के फॉर्मूले में यूज़ करना पड़ता है। तो ऐसे सिंबल यूज़ करने के लिए आप सिंबल वाले ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। जैसे ही आप सिंबल वाले ऑप्शन को क्लिक करते हैं आपको यहाँ पर नंबर ऑफ सिंबल्स दिखाई देते हैं। जो भी सिंबल्स आपकी नीड है, at the rate of, less than, greater than, जो भी सिंबल्स आप चाहते हैं आप वो सिंबल वाले ऑप्शन से इंसर्ट कर सकते हैं। लास्ट हम बात करते हैं वीडियो एंड ऑडियो। दो बटन हमको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, वीडियो एंड ऑडियो। इन बटन्स के द्वारा आप अपनी पीपीटी के ऊपर कोई सा भी वीडियो इंपोर्ट कर सकते हैं। ये देखिए हमने वीडियो वाले बटन को क्लिक किया एंड सेकंड ऑप्शन हमको दिखाई दे रहा है वीडियो ऑन my PC. जैसे हम वीडियो ऑन my PC को क्लिक करते हैं तो हमको एक नई विंडो ओपन हो जाती है। इस विंडो के द्वारा हम हमारी वीडियो फाइल को ब्राउज कर लेते हैं। जैसे ही ब्राउज करके हम इंसर्ट के बटन को क्लिक करते हैं तो हमारी वीडियो फाइल हमारी स्लाइड के ऊपर इंसर्ट हो जाती है। इसी प्रकार से आप ऑडियो को भी अपनी स्लाइड के ऊपर इंसर्ट कर सकते हैं। एंड जब आप पीपीटी रन करते हैं उस समय इस वीडियो को आप डायरेक्ट अपनी ही स्लाइड पर रन कर सकते हैं, आपको अलग से किसी वीडियो को रन करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो दोस्तों आज हमने PowerPoint प्रेजेंटेशन में सीखा insert tab को। उम्मीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। इसके बाद हम वीडियो बनाएंगे design, transition, animation, slide show and views का। प्लीज़ हमारे इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें, जिससे कि इस नॉलेजेबल वीडियो का उपयोग ज़्यादा से ज़्यादा लोग कर सकें। कई बार होता है कि हमको पीपीटी के बारे में सब कुछ पता है, बट फिर भी जब छोटी छोटी चीज़ें हम खुद करते हैं तो हम सोचते हैं अरे यार ये कैसे होगा। तो बस यही सब चीज़ें सिखाने के लिए हम आपके लिए ये वीडियो बना रहे हैं। अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। नीचे जो रेड कलर का बटन है आप उसको क्लिक कर दें एंड पास में जो बेल का बटन है आप उसको भी क्लिक करते हैं, जिससे कि हर नया वीडियो आप तक पहुंच सके। चलिए दोस्तों, मुलाकात होती है नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and keep support.